बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel bilal programmer। आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि हम लोग कोई नंबर्स दिए गए हों तो उसको हम लोग पावर किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर टू की पावर फाइव हो, थ्री हो, फोर हो, किसी भी वैल्यू की कोई भी पावर हो, कोई भी बेस हो, कोई भी उसकी पावर, उसको हम लोग किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। बहुत सिंपल सा प्रोग्राम है, हम लोग इसको function की मदद से यूज़ करेंगे। तो मैंने ऑलरेडी हेडर फाइल्स वगैरह जो है लगा चुकी है, अपना प्रोग्राम जो है स्टार्ट कर चुका हूँ मैं। अब मैं यहाँ पर एक function यूज़ करूँगा इंट। इंट के बाद जो है मैं एक पी ओ वी यूज़ करूँगा, यानी कि पावर के लिए function आप पी ओ वी की बजाय कुछ और भी लिख सकते हैं जो आपका दिल करे। यहाँ पर मैं पैरामीटर्स पास करूँगा इंट ए और इंट बी। ये मेरे पास पैरामीटर्स मैंने पास कर दी। ये मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ कि मेरे पास कौन से पैरामीटर होते हैं। ये मेरे पास पैरामीटर जो होते हैं ना, ये मेरे पास फार्मल पैरामीटर्स होते हैं। इनको हम लोग बोलते हैं फार्मल पैरामीटर। ये मेरे पास फार्मल पैरामीटर होते हैं। अब हम लोग कंडीशन देंगे एक इफ़ की कि इफ़ अगर हमारे पास अगर b की वैल्यू, क्योंकि b को मैं बेस कंसीडर करूंगा, अगर b की वैल्यू मेरे पास वन है देन मेरे पास जो है रिटर्न करे हमारे पास a, अदरवाइज हमारे पास जो है रिटर्न कर दे इसकी कैलकुलेशन जो हम लोग करेंगे इसके अंदर। रिटर्न a हम लोग लिखेंगे रिटर्न पावर, उसके बाद हम लोग लिखेंगे a और b नेगेटिव वन, यानी कि जब तक b की वैल्यू नेगेटिव ना हो जाए तब तक ये हमारे पास वैल्यू जो प्रोग्राम जो है वो एग्जीक्यूट होता रहे। अब हम लोगों ने कंडीशन तो बना ली, अब हम लोग इसका मेन function बनाएंगे, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोगों ने मेन function तो बनाया नहीं। इंट मेन, हम लोग मेन function बनाते हैं। मेन function के बाद हम लोग इंट लिखते हैं ए, हम लोग वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं इंट ए और एस टी आर। स्टोर करने के लिए मैं वेरिएबल ले रहा हूँ एस टी आर। अब हम लोगों ने सिंपल क्या करना है, सी आउट, यहाँ पे मैं लिखता हूँ इंटर your base number, यानी कि कोई भी बेस नंबर आप लोग इंटर करें यहाँ पर। उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा सीन, बेस का मैं कंसीडर कर रहा हूँ ए, तो मैं यहाँ पर बेस को जो है वो ए साइन कर दूंगा और मैं फिर एक सी आउट लिखूंगा और इसके अंदर मैं लिखूंगा इंटर your power number, यानी कि जिस जो मैं पावर नंबर गेट करना चाहता हूँ वो मैं पावर नंबर इसके अंदर इंसर्ट करवा दूंगा। उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा सीन बी, क्योंकि बी को मैंने बेस कंसीडर किया था। अब मैंने S T R, S T R मैंने एक स्टोर वेरिएबल के नाम से function को कॉल करना है। आप लोग चाहें तो एस टी आर भी लिख सकते हैं, कोई और function वेरिएबल से लेना चाहें वो भी वेरिएबल इजीली ले सकते हैं। अब मैंने पावर लिखा, पावर के अंदर जस्ट क्या करना है ए और उसके बाद बी, जस्ट आप लोगों ने ये दो चीज़ों को लिखना है। उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर सेमी कॉलम लगाना है। सेमी कॉलम लगाने के बाद सी आउट और हम लोग लिखना है यहाँ पर रिजल्ट इज, यानी कि हमारे पास जो रिजल्ट आया वो इसको जो है हम लोग एस टी आर में स्टोर करा देंगे और प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे। प्रोग्राम को हम लोग सेव करेंगे। यहाँ पर लोकेशन कोई भी आप लोग देकर जब प्रोग्राम को सेव कर सकते हैं। मैं ऐसे ही रैंडमली बस नेम दे रहा हूँ, कुछ भी देने के देकर प्रोग्राम को मैं सेव कर रहा हूँ।
तो हम लोग हमारे पास यहाँ पर हम लोगों ने सेमी कॉलम नहीं लगाया, इसको एग्जीक्यूट करते हैं। हमारे पास ये फॉर्मल पैरामीटर होते हैं और ये हमारे पास ये एक्चुअल पैरामीटर होते हैं। अब मैं यहाँ पे कहता हूँ इंटर योर बेस, मेरी बेस क्या होगी, फॉर एग्जाम्पल मैं टू इंटर करता हूँ, मेरी टू इंटर बेस है, मेरी पावर भी मैं इसको टू रखना चाहता हूँ, तो मेरे पास आंसर इसका आ गया, इसका आंसर मेरे पास टू है बट इसका आंसर फोर आना चाहिए था। तो मैंने यहाँ पर जो है इंटर रिटर्न, रिटर्न के अंदर जस्ट उसकी पावर वैल्यूज को ही ऐड कर दिया मैंने, जबकि यहाँ पर बेस के साथ मल्टीप्लिकेशन नहीं करवाया। तो मैं अब क्या कर दूंगा, बेस जो मैं बेस जिसको कंसीडर किया मैंने ए, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा ए, उसके बाद सारा प्रोग्राम बिल्कुल एक्यूरेट है। तो आप लोगों ने इसको जो है प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना है। तो अब लिखेंगे यहाँ पर टू की पावर टू, तो मेरे पास आंसर आ गया फोर। वैल्यू को चेंज करते हैं हम लोग, हम लोग यहाँ पर टू की पावर थ्री करेंगे, अब टू की पावर थ्री करेंगे तो आंसर एट आना चाहिए, तो हमारे पास आंसर जो है वो एट आ गया। इस तरह से बहुत सिंपल सा प्रोग्राम है, आप लोग भी इसको पावर को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का लेक्चर जो समझ आ गया होगा। तो अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।